नमस्कार दोस्तों और स्वागत है आपका ZenInnovations में। दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे एक कूलर, और इस तरह के जो ट्रेडिशनल कूलर होते हैं दोस्तों, इसमें घास का इस्तेमाल किया जाता है। और घास का जो काम होता है वो होता है कि एक जो पानी के लिए एक बड़ी इवेपोरेटिव सरफेस बनाना, और हमारा जो कूलर है वो लेटेंट हीट के प्रिंसिपल पे काम करता है। लेकिन इस तरह की जो घास होती है दोस्तों, इसमें कई सारी झंझटें होती है। तो ये जो घास है इसके ऊपर कई बार जो है काई जम जाती है या फिर फंगल इन्फेक्शन हो जाता है, और इसकी वजह से जो है इसमें काफी जो है बड़ी भद्दी सी बदबू आने लग जाती है। तो इस तरह का जो अनहेल्दी घास है इसको हमें हर साल रिप्लेस करना पड़ता है, और रिप्लेस करने के लिए भी काफी जो है जद्दोजहद करनी पड़ती है। तो दोस्तों यहाँ पे जो है इस ट्यूटोरियल में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से ये जो आपकी झंझट है इसको आप खत्म कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि इसका ऑप्शन क्या है। तो घास का सबसे अच्छा ऑप्शन जो मैंने फाइंड किया दोस्तों वो है Honeycomb pads. Honeycomb फिल्टर या Honeycomb ग्रिल भी कहते हैं, Honeycomb pads हम कहेंगे। और ये जो Honeycomb pads है दोस्तों, इसका सरफेस एरिया घास से भी ज्यादा होता है, आप इसकी थिकनेस देख सकते हैं। लेकिन सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि जो Honeycomb pads हैं ये एक हेल्दी ऑप्शन है, क्योंकि इन पैड्स के ऊपर जो है इतने जल्दी काई नहीं लगती या फिर जो फंगल या बैक्टीरियल ग्रोथ है इसको ये स्टॉप करता है, इतने जल्दी फंगल इन्फेक्शन इसके ऊपर नहीं होता है। लेकिन आप लोग कहोगे कि जेन जो Honeycomb वाले जो कूलर है ये तो बहुत ही महंगे आते हैं। वेल वरी नॉट गाइस, क्योंकि इस वीडियो में हम जो है करने वाले हैं एक तरह का Retrofit. तो Retrofit मतलब हमारा जो पुराना कूलर है जिसमें घास लगी हुई है उसमें से घास निकाल के हम जो Honeycomb pads है इसका इंस्टॉलेशन करेंगे। और यहाँ पे आप ये तो समझ गए होंगे कि जो Honeycomb पैड है उससे हमारी कूलिंग भी बढ़ जाएगी, प्लस हमारा कूलर जो है वो हेल्दी हवा देगा। मतलब ये जो बैक्टीरियल या फिर फंगल इन्फेक्शन का जो प्रॉब्लम है ये खत्म हो जाएगा। प्लस सबसे बड़ा जो इसका प्लस पॉइंट है कि हर साल घास बदलने का झंझट निकल जाएगा। तो फटाफट से इसको इंस्टॉलेशन करने की मैं तैयारी कर लेता हूं। तब तक आप लोग जो नीचे मजेदार लाइक और सब्सक्राइब के बटन है उसको दबा दीजिए और स्टार्ट करते हैं आज का ट्यूटोरियल। गाइस सबसे पहला जो स्टेप रहेगा वो रहेगा ये पुराने Aspen वूल के जो पैड हैं, जिसे हम घास के पैड कहते हैं, इसको निकालना। अब इनको निकालने के लिए आपके कूलर के जो बॉडी पैनल्स हैं उसको आपको ओपन कर लेना पड़ेगा। और ट्रायल के लिए कुछ Honeycomb मैंने यहाँ पे ला के रखा है, जिसको हम इसके अंदर बिठा के देखेंगे किस तरह से बैठता है, क्या होता है, वो देखना है। तो ये जो पुराने वाले घास के पैड हैं ये लगे होते हैं प्लास्टिक के लॉक या क्लिप से। हालांकि ये आपके कूलर पे डिपेंड होता है, कई इसमें प्लास्टिक के लॉक होते हैं, कई इसमें क्लिप्स होते हैं, कई इसमें स्क्रूज होते हैं। तो ये आप देख लेना कि आपके कूलर में जो पैड है उसको लगाने का निकालने का तरीका क्या है। फिलहाल मेरे कूलर के लिए यहाँ पे देखिए ये छोटे-छोटे लॉक बने हुए हैं प्लास्टिक के। तो ये प्लास्टिक के जो लॉक है इसको हमें प्रेस करना है और जैसे ही प्रेस करेंगे, इसके ऊपर की ये जो ग्रिल है, जो जाली है, जो इस कूलिंग पैड को पकड़ के रखती है अपनी जगह पे, ये निकल के अलग हो जाएगी और हमारा ये जो वुड वूल का जो पैड है, घास का जो पैड है, ये निकल जाना चाहिए। एक्चुअली यहाँ पे मुझे एक स्क्रू भी दिखाई दे रहा है, तो ये ये जो स्क्रू लगा हुआ है इसको हम ओपन करते हैं। इसके बाद में ये जो ग्रिल है ये अलग हो जाना चाहिए। एक स्क्रू ड्राइवर की मदद से जो स्क्रू है उसको मैंने निकाल लिया है, तो जो भी स्क्रूज थे वो आ गए हैं बाहर। और ये जो सपोर्टिंग ग्रिल है, जो मैश है, प्लास्टिक का होता है ये, जो पैड को अपनी जगह पे रखता है, वो आ गया है बाहर। इसकी हमें फ़िलहाल कोई भी ज़रूरत नहीं है। और ज़रा देखिए ये धूल मिट्टी गंदगी, कितने सालों के जो Bacteria हैं वो इसमें पनप रहे होंगे। तो ये जो घास वाला पैड है इसको बड़ा संभाल के जो है आप बाहर निकाल लीजिए। और धूल उड़ सकती है इसमें से, तो एक Dust mask का अगर आप प्रयोग करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो बाहर निकल गया Aspen वुड कूलिंग पैड और अंदर जाएगा Honeycomb कूलिंग पैड। दोस्तों ये Honeycomb जो मैंने पुराने कूलर से सैल्वेज किए थे वो कूलर काफ़ी बड़े थे, तो नेचुरली ये जो कूलिंग पैड है इनका माप भी बहुत ही बड़ा है। तो इसको हमें जो है काट के अपने इससे छोटे DesertCooler के साइज़ में बिठाना पड़ेगा, इनको छोटा करना पड़ेगा। और काटने के लिए आप कोई भी सेरेटेड नाइफ़ या फिर हैक्सॉ ब्लेड, मतलब जिसमें दांत होते हैं, इस तरह से कोई भी आप टूल से जो है इसको बड़े आसानी से कट कर सकते हैं। कार्डबोर्ड जैसा मटेरियल होता है ये, तो आसानी से कट हो जाता है। सबसे पहले आपका ये जो DesertCooler है जिसमें आपको Honeycomb लगाना है, उसका आप मेजरमेंट ले लीजिए। और अच्छे से मेजरमेंट लेने के बाद में जो आपके ये नए Honeycomb है इसको आप साइज़ के हिसाब से कट कर लीजिए। दोस्तों ये जो Honeycomb है इसमें साइज़ के अलावा डेप्थ भी आता है, मतलब मोटाई भी इसमें आती है। तो ये जो है एक फुल साइज़ वाला Honeycomb है, चार इंच मोटा है ये। इसमें छोटे बड़े भी आते हैं, दो इंच के, तीन इंच के, इस तरह से भी आते हैं। तो ये भी आपको देखना पड़ेगा कि आपके कूलर में उतनी जगह है या नहीं। कई सारे Honeycomb पैड के बाइंग लिंक जो हैं वो मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। मुझे सपोर्ट करने के लिए हो सके उतना आप मेरे अफिलिएट लिंक्स का इस्तेमाल करके चीज़ें परचेस करें। तो जो भी मोटाई का आपको कूलिंग पैड लेना है उसके हिसाब से आप लेके आइए, उसको आपके DesertCooler के मेजरमेंट के हिसाब से कट कर लीजिए और फिर हम देखते हैं कि इसको एक्चुअल फिटिंग किस तरह से करना है। दोस्तों तो एक जो ये टुकड़ा हमने काटा था ये परफेक्टली यहाँ पे बैठ जाता है, आप देखिए। तो लेंथ वाइज वगैरह जो है ये सही है, लेकिन साइड में जो है थोड़ी सी जगह बच रही है, तो साइड में हमें एक और जो है छोटा सा टुकड़ा काट के यहाँ पे इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो आइए दूसरा टुकड़ा भी लगा लेते हैं। गाइस जो दूसरा टुकड़ा है वो भी बड़ा है, तो again the formula is the same. हम हैक्सॉ ब्लेड लेंगे और हैक्सॉ से इस पीस को जो है कट करके अपने साइज़ के हिसाब से बना लेंगे और इस वाली जगह के अंदर जो है इसको इंस्टॉल कर लेंगे। So this is the final fitment trial और आप देखिए कितने अच्छे से ये जो Honeycomb पैड है ये अपनी जगह पे बैठ जाता है। और इसका फ़ायदा ये होता है कि इसको आप किसी पज़ल की तरह जो है अरेंज कर सकते हैं। हालांकि आपको ये बात का ध्यान रखना है कि जो वाटर का फ्लो है वो बिल्कुल टॉप टू बॉटम रहे, तो आड़ा तिरछा नहीं बिठा सकते इनको, स्ट्रेट ही आपको बिठाना पड़ेगा। लेकिन इस तरह से जो है आप पीसेस काट के अगर कोई जगह बच जाती है तो एडिशनल पीसेस जो है आप वहाँ पे लगा सकते हैं। तो ये देखिए पूरा जो सरफेस है इस पैनल का, बॉडी पैनल का, Honeycomb कितनी खूबसूरती से कवर कर रहा है। और दोस्तों, जैसा हमें मालूम है कि हमारा ये जो पुराना कूलर है भाई, ये घास वाले पैड जो Woodwool पैड हैं उसको लेने के लिए बना हुआ है, तो इसमें हनी को माउंट करने के लिए कोई भी ऐसा मैकेनिज़्म, कोई भी चीज़ नहीं होती। तो हम सिंपल सा जो इंडियन जुगाड़ है उसको यूज़ करेंगे। एक धागे से, एक स्ट्रिंग से जो है हम इन जो Honeycomb पैड हैं इनको बांधेंगे। यहाँ पे एक बात का ध्यान रखना है कि जो भी आप धागा यूज़ करें, जो भी वायर यूज़ करें, मेटल का वायर यूज़ ना करें। स्टील वायर अगर आप लगाएंगे तो उसमें रस्ट लगेगा और काफ़ी जल्दी जो वायर्स हैं वो ख़राब हो जाएंगे। तो यहाँ पे एक नायलॉन का जो है धागा मैंने लिया है और ये जो नायलॉन का धागा है ये पानी से ख़राब नहीं होगा जल्दी, इसमें रस्ट नहीं लगेगा। तो नायलॉन का धागा जो है उसको यूज़ करके कई सारे लोकेशंस पे मैं क्या करूँगा कि ये जो Honeycomb पैड है इसको मैं बांध दूंगा इस ग्रिल के साथ, ताकि ये यहाँ पे सिक्योर रहेगा। तो बांधने का जो तरीका है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं वीडियो में किस तरह से बांधा है मैंने। तो ये जो है नायलॉन का धागा मैंने लिया है और बिल्कुल सिंपल जैसे बांधते हैं वैसे कुछ धागा जो है डाल के गिठान लगा के मैंने इसको बांध दिया है। तो फाइनल इंस्टॉलेशन कुछ इस तरह से दिखाई देता है। करीब करीब जो है पांच जगह मैंने इसको बांधा है और बहुत ज़्यादा टाइट नहीं करना है थ्रेड को, तो उसको नॉर्मल टाइटनेस के ऊपर ही हमें लगाना है। अभी बचते हैं ये साइड के फ्लैप, जो दोनों साइड्स होते हैं, इसमें अभी भी ये गंदे वाले जो घास के पैड हैं ये लगे हुए हैं। तो आइए देखते हैं इसमें Honeycomb लगाने का क्या फार्मूला रहेगा। तो सबसे पहले तो हमें ये जो धूल भरे, जो Bacteria भरे जो घास के पैड हैं, देखिए आप कैमरे में दिख रहा है जो डस्ट उड़ रही है वो इतनी ज़्यादा डस्ट निकलती है इसमें से, और जब भी आप कूलर स्टार्ट करते हैं तो वो डस्ट आपके रूम में आती है, फिर आपको दिक्कत होती है। So this is the reason I don't like grass pads. तो ये जो ग्रास के पैड्स हैं, Aspen वूल कहते हैं कई लोग, Woodwool कहते हैं, तो इसको हमें निकालना पड़ेगा। Again formula is the same, plastic के लॉक्स जो हैं दबा के निकालिए और ये जो कंप्लीट मेश है ये निकल जाएगा, साथ में पैड भी बाहर आ जाएगा। और अभी ये जो जगह अंदर बची है इसको मेजर करना है हमें, और मेजर करने के बाद में Honeycomb वाले पैड को इसमें बिठाना है। बिठाने के लिए भाई हम काट लेंगे आरी से, और जो साइड के जो पैड्स हैं काफ़ी ज़्यादा छोटे होते हैं तो छोटे साइज़ में हम काटेंगे और उसको बिल्कुल उसी तरह से नायलॉन के धागे से जो है हम बांध लेंगे। तो इंस्टॉलेशन के बाद में कुछ इस तरह से दिखाई देता है। पीछे से थोड़ी सी गैप जो है वो मैंने जानबूझ के छोड़ी है, क्योंकि जो बैक साइड का हमारा Honeycomb था, जैसे हमने बात की काफ़ी मोटा है, चार इंच का है, तो फ्लैप बंद हो इसके लिए थोड़ी सी जो गैप है मुझे यहाँ पे छोड़नी पड़ी है। Don't worry, this won't be visible once it's in. तो ये कुछ इस तरह से जो फाइनल लुक है आया है। दोनों साइड में Honeycomb लग चुके हैं, आप देखिए किस तरह से लगे हैं, and it's looking beautiful I think. और कूलर जो है फाइनली अपनी जगह पे लग चुका है। आप देखिए लुक किस तरह से आया है। बड़ी खूबसूरती से ये जो Honeycomb है कंप्लीट सरफेस को कवर कर लेता है। And I am very happy to notice कि अभी ये जो सालों साल इसका जो मेंटेनेंस है, जो बार बार घास बदलने का जो प्रॉब्लम होता है वो नहीं रहेगा, कूलर में Smell का प्रॉब्लम नहीं रहेगा और काफ़ी बढ़िया दिख रहा है ये Honeycomb पैड। तो जो क्लोज़अप है देख लीजिए किस तरह से लगता है Honeycomb का। तो ये जो कूलर है इसका बटन घुमा के मैंने कूलर को ऑन किया और आपके पास में भी कुछ बटन्स अवेलेबल हैं जिसे कहा जाता है लाइक बटन, सब्सक्राइब बटन। मैं मेरे बटन्स यूज़ कर रहा हूँ, आप आपके बटन दबा दीजिए। और वीडियो अगर देखने में मज़ा आया तो इसको अपने दोस्तों के साथ में ज़रूर शेयर कीजिए जिनके पास में इस तरह के पुराने कूलर हैं जो Honeycomb में कन्वर्ट करना चाहते हैं। So that's it for this neat little video guys. Take care and have a nice day.